अगर आप भी जन्सकार ट्रिप प्लाइन कर रहे हैं तो ये वीडियो ज़रूर देखें वैसे तो जन्सकार जाने के तीन रास्ते हैं पर आज हम बात करेंगे ले से ले तक के 10 दिन के कम्प्लीट प्लाइन की तो पहले दिन ले पहुचकर खूप सारा आराम करें और पानी पीते रहें शाम को आप जा सकते हैं ले पहले शांती स्थूपा और ले मार्केट दूसरे दिन ले को पीछे छोड़ हम जाएंगे लामा यूरू रास्ते में आप देख सकते हैं पत्तर साहिब गुर्दुआरा, मैगनेटिक हिल, संगम और लामा यूरू मॉनेस्ट्री तीसरा दिन जल्दी शुरू करें और आज आप लिंक्षेड होते हुए जाएंगे पदुआज आप पार करेंगे सिरसिरला और सिंगेला जैसे हाई माउंटेंट पासेज आज चौतर दिन भी पदुन में ही बिताते हुए आज आप देखने जा सकते हैं सानी गुमपा, जोंखुल गुमपा और कार्शा गुमपा दिन है पांचवा और आज आप जाएंगे पुरने आज आप देख सकते हैं स्टौंग डे गुमपा, स्ताकरीमो और पीवितिंग मोनेस्ट्री छटा दिन जल्दी शुरू कर आज आप फुक्तल मॉनेस्ट्री का ट्रैक कर सकते हैं मॉनेस्ट्री देखने के बाद राद बिताने वापस पदों ही जाना होगा ट्रिप का सात्वा दिन और आप आज जा सकते हैं रंदुम रास्ते में द्रांक द्रूं ग्लेशियर, पैंसिला और ट्विन लेक्स के खूपसर नजारों का आनन्द ले आठवे दिन आप सुरू वैली होते हुए पहुँच सकते हैं कारगे आज आप पार करेंगे परकाची ग्लेशियर और देख सकते हैं नुन कुन पीक दिन है नौवा और सड़क पे आखरे दिन आज आप नमिकला और फोटू लागो पार करते हैं पहुच सकते हैं वापस ले दिन दस्वा और आज एक यागगा ट्रिप पूरा कर वापस अपने घर के लिए रवाना हो सकते हैं